नमस्कार साथियों, एक बार हम फिर प्रयागराज के ही थाना खीरी के टोंस नदी किनारे पर हैं, जहां पर आज एक नवयुवक जो कि जारी क्षेत्र का रहने वाला बताया जा रहा है और आज सुबह ही 10 बजे वह अपने घर से खीरी क्षेत्र में किस प्रकार आया, किसी ने बुलाया था या फिर वह खुद चलकर आया था, इसकी कोई अभी स्पष्ट जानकारी नहीं है। लेकिन कहा जा रहा है कि उसके सगे रिश्तेदारों ने रिश्ते का कत्ल कर दिया और जो आरोप लग रहा है वो लड़के के ही सगे फूफा पर लग रहा है कि करीब एक किलोमीटर बच्चे को दौड़ाया गया और इसी नदी में जो है वो आखिर अपनी जान बचाते बचाते जो है इसी में उसकी हत्या हो जाती है। अभी तक लाश बरामद नहीं हुई, ऐसी संभावना है, क्योंकि तमाम प्रत्यक्षदर्शी यही बता रहे हैं कि बॉडी यहाँ पर हम लोगों ने डूबते हुए देखा है, जो शायद नाव में अभी स्थानीय जो नाविक हैं वो जाल लगाकर इस बॉडी को लगातार चार पाँच घंटे से लगातार ढूंढे ढूंढ रहे हैं, लेकिन अभी तक बॉडी का कोई पता नहीं चला। वहीं पुलिस प्रशासन यहाँ पर मौजूद है, एसीपी कौंधियारा संतलाल खुद मौके पर मौजूद हैं और स्थिति का जायजा ले रहे हैं और एनडीआरएफ टीम बुलाई गई है, लेकिन अभी तक जो स्थानीय नाविक हैं उनके द्वारा लगातार प्रयास किया जा रहा है, लेकिन बॉडी का कुछ पता नहीं चला। ये दूसरा मामला है इसी एक हफ्ते के बाद अंदर जो है ये, ये लगभग दूसरा मामला है जब खीरी क्षेत्र में एक और मर्डर से सनसनी फैल गई। मामले में क्या मामला है, कि, किस चीज़ को लेकर ये हत्या हो गई है, इसका मोटिव तो स्पष्ट नहीं है, लेकिन एक घटना बड़ी घटी हुई है टोंस नदी के किनारे पर। यहाँ पर परिजन मौजूद हैं जिनसे हम ये जानना चाहेंगे कि क्या कुछ घटित हुआ था सत और क्या नाम था लड़के का?
कुलदीप वर्मा।
कुलदीप वर्मा। कितने बजे घर से चला है?
वो घर से सुबह नौ बजे निकला है।
क्या करते थे कुलदीप?
कुलदीप घर में समोसे चाय की और मीठे की दुकान है। आज सामने एक मतलब एक्सीडेंट की वजह से वो हो गया था, दुकानें बंद थी तो वो दुकान इसी कारण ना खुली थी तो यहाँ से फ़ोन गया किस कि यहाँ से फूफा की फूफा फूफा के दामाद का।
किसका फोन गया था यहाँ से? फूफा के दामाद का। वो कहाँ के रहने वाले हैं?
वो तेलघना के रहने वाले हैं।
तेलघना के रहने वाले हैं।
पांडे शर्मा नाम है उनका।
तो उन्होंने बच्चे को यहाँ बुलाया?
उन्होंने कहा कि जाके अपनी गाड़ी ले ले तो बच्चा गाड़ी आ, आया था यहाँ लाने।
गाड़ी देने के लिए आया था?
गाड़ी लेने के लिए आया
अच्छा, लेने कौन सी गाड़ी लेने आया था?
Splendor plus.
Splendor plus. फिर कैसे सूचना आपको मिली कि हमारा भाई, क्या बड़े भाई हैं?
मैं हाँ जी उनके चाचा के लड़के हैं।
चाचा के लड़के, क्या नाम है आपका?
सत्यम शर्मा।
अच्छा, आपका भी सत्यम शर्मा नाम है। तो कुलदीप इस नदी में डूबा हुआ है, क्या खबर मिली आप लोगों को, कैसे पता चला इस घटना के बारे में?
तो वो फूफा के लड़के एक रहते हैं गोवा में जिन्होंने फ़ोन करके घर पे दीदी को बोला कि जाके अपने भाई को नदी में फेंक दिए हैं वहाँ से ले आइए।
नदी पर किन लोगों ने फेंका है, क्या ये कुछ इस बारे में भी कुछ बताया गया है?
इसमें पहले तो घर पे जाके उनसे पूछा गया कि क्या कहते हैं कि फूफा यहाँ कुलदीप आया था क्या? तो उन्होंने बोला कि यहाँ कुलदीप नहीं आया था। फिर यहाँ के जब न, नदी के किनारे आके पूछा गया तो यहाँ पे कुछ औरत लोग थी, उन लोगों ने बताई कि भाई लाल जो आपके फूफा है वो प्लस दो तीन लोग और और दौड़ते हुए उसको बीच नदी नदी तक ले गए। जब वो मारते पीटते हुए जब तक वो क्या कहते हैं नदी में एकदम लटपट नहीं हो गया, उसके बाद वो बहने की एकदम स्थिति में आ गया, वहाँ चिल्लाता रह गया कि बचाया जाए बचाया जाए। उसने ब, उन लोगों ने बचाने का ना प्रयास करके
ये जो फूफा हैं आपके, इनसे कैसा संबंध था? घटना, इतनी बड़ी घटना कारित करने के पीछे, वो भी दिन दहाड़े जब कानून का भय ना हो, किसी को खुलेआम हत्या के इरादे से दौड़ाना और अंत में उसको मृत्यु तक पहुंचा देना, इस तरह की घटना अभी अभी घटी अभी खीरी क्षेत्र में, ऐसे कैसे किसी की हिम्मत हो सकती है? क्या इस घटना के पीछे मोटिव हो सकता है?
मोटिवेट नहीं हो सकता है। कुछ दिन पहले की बात है, जो फूफा की मतलब पतोहू हैं, भाभी है मेरी, तो उन्होंने किसी कारणवश फ़ोन करके उसको बुलाया दो ढाई तीन बजे। घर में मतलब रात में बुलाया।
रात में बुलाया था।
घर में क्या कहते हैं, दुकान है तो मीठा बन रहा था, इसलिए सब लोग थके मंदे थे, ऊपर चले गए। वो सुबह गाड़ी मतलब उसी रात को जब गाड़ी नीचे खड़ी तो वो गाड़ी लेके यहाँ चला आया बिना घर में सूचना दिए बताए। फिर यहाँ आने के बाद उसे पता नहीं चोर चोर कह के मारा गया, तो अपनी जान बचाते हुए नहीं, रात में अट्ठाईस उनतीस तारीख की शाम की बात है, दो बजे उनतीस अगस्त को बुलाने के बाद उसको क्या कहते हैं चोर चोर कह के दौड़ाया गया, तो वो इसी सिलसिले में वो गाड़ी छोड़ के घर चला गया।
दिन में चोर कह के अच्छा उनतीस अगस्त को।
तो घर जाने के बाद फिर यहाँ से फ़ोन गया कि आप आइए गाड़ी ले जाइए, नहीं तो गाड़ी थाने पे दे दी जाएगी।
तो इस घटना जो आप बता रहे हैं कि उनतीस अगस्त को चोरी का आरोप लगाकर मारा पीटा गया था उन्हीं लोगों को, तो क्या ये सारी जानकारी आपको लोगों को इससे पहले थी, इस घटना से पहले?
इस लोग घर वालों की थी, लेकिन वो सब लोगों को नहीं था।
तो फिर गाड़ी लेने आप लोग क्यों नहीं आए या घर का कोई अन्य लोग पहल क्यों नहीं किया?
मतलब गाड़ी लेने तीन बार आया गया, लेकिन यही बोला गया कि जो लड़, उस लड़कों को आएगा जब तक हम मारे पीटेंगे नहीं तब तक गाड़ी हम नहीं देंगे।
तो साथियों देख सकते हैं जैसा कि आज जिस लड़के की बॉडी यहाँ पर खोची जा रही है स्थानीय नागरिकों के द्वारा, उनके चचेरे भाई का कहना है साफ साफ कि इस पूरे मामले को में एक मामला ये था 29 अगस्त को 29 अगस्त को वो लड़का आया था और शायद उन्हीं की बहू ने कॉल करके बुलाया था और शायद प्रेम प्रसंग के शक को लेकर चोर चोरी का आरोप लगाकर ऐसा कहकर उन्होंने मारा पीटा था। मारने पीटने के बाद वो लड़का भाग गया था उस दिन और फिर उसकी बाइक वहीं पर छूटी थी। बाद में उनके इनके मामा के दामाद ने आज ये फोन करके इनको कहा, जिनका कि ये तेलघना घर बता रहे हैं, क्या नाम है उनका?
फूफा पाणे शर्मा।
पाने शर्मा कोई नाम है। इनका कहना है कि उन्होंने फ़ोन किया कि जाओ अपनी गाड़ी ले लो, और वो लड़का 10 बजे के करीब यहाँ पहुँचता है, जहाँ पर स्थानीय जो लोग बता रहे हैं इनके द्वारा ये यही बताया जा रहा है कि स्थानीय लोगों के द्वारा हमें जानकारी मिली कि उस लड़के को दौड़ा दौड़ा कर इस नदी के तक ले आए और बीच में जो है दौड़ाया गया और अंतिम तक जो है उसको आखिरी सांस तक जो है पानी के अंदर दौड़ाया गया, जिसके बाद संभवतः उसकी मौत हुई होगी। ये तो जांच का विषय है, ये तो पुलिस प्रशासन के इस पहुंच चुके हैं। सीपी कौंधियारा संतलाल सरोज खुद मौके पर हैं और स्थिति में लोगों से जरूर बात की जाएगी, स्थानीय लोगों से, कि उनका क्या कहना है, क्या उन्होंने देखा। तो साथियों, ये दिल दहला देने वाली घटना है। खीरी क्षेत्र में लगातार ये अगर कहा जाए तो कहीं ना कहीं अपराध और अपराधियों के हौसले बुलंद हैं, क्योंकि घटना का कारण कोई भी हो, लेकिन दिन दहाड़े किसी लड़के को दौड़ा दौड़ा कर मारना, और ये दूसरी घटना है जब दिन में इस तरह के अपराध करने की जो है हिम्मत ये अपराधी जुटा पा रहे हैं। और ये जैसा कि बताया जा रहा है कि हो सकता है कि ये घरेलू प्रसंग का मामला है, जो भी हो जांच का विषय है कि किस इंटेंशन को लेकर इतनी बड़ी घटना आज यहाँ घटित हो गई है। इसी को लेकर देखिए तमाम लोग मौजूद हैं और भी लोग मौजूद हैं। आप लोग क्या जानते हैं, आप लोग में से यहाँ कोई प्रत्यक्षदर्शी है जिसने देखा था उस घटना को?
हम तो हम तो भाई हैं, पहले हम आए हैं कि वहाँ पे कुछ माताएं बहनें बैठी थी, उनसे हमने पूछा, वो यही बताया कि दौड़ा दौड़ा के मारे, जब तक वो हम लोगों ने कहा बचा लो, घर जाके बैठ गए। जब हम लोग आए तो वो सीधा घर में खाना खा रहे थे।
देखिए,
हमने पूछा कि आया था क्या, वो बोले नहीं। उसके बाद हम लोग यहाँ आए पुल के पास में, तो नीचे दो तीन और जाए थे। हमने पूछा क्या कुछ बात हुई है क्या इधर, तो बोले हाँ उधर। तो जब आए तो वहाँ दो तीन हम वहीं रुक गए, पापा लोग हमारे आए प्रशासन के पास, प्रशासन आ चुके थे। तो जिन्होंने प्रशासन को न्यूज़ दिया था कि सर यहाँ कांड हो गया, वही बता रही थी कि कि एक, एक वो हमारे फूफा जी थे, प्लस तीन एक कोई कोल जी थे और दो मल्ला, चार लोग लाठी लेकर दौड़ा थे उसको, वो चाहते तो बचा।
यानी कुछ बाहरी लोग भी थे आपका कहना है।
हाँ चार लोग थे वो उनमें।
तो ये बताइए, अभी आप प्रशासन से क्या मांग कर रहे हैं? अभी तक प्रशासन मौजूद है यहाँ पे, क्या मांग है सर?
मांग यही कर, मांग ये, हम यही मांग कर रहे हैं कि इसका न्याय हो,
न्याय हो, यानी जल्द से जल्द पहले तो बॉडी खोजी जाए।
जल्द से पहले बॉडी खोदी उसके बाद न्याय हो।
कितने बजे से आप लोग यहाँ पे पहुंचे हैं?
मैं सुबह नौ बजे आ गया, साढ़े नौ बजे करीब मेरे को न्यूज़ हुई।
लेकिन अब अभी तक बॉडी नहीं मिली है और एनडीआरएफ की टीम को सूचित किया गया लेकिन नहीं पहुंची है, इस पर आप क्या कहेंगे?
अब ये तो प्रशासन जाने कैसे होगा, अब हम लोग भी तो इंतजार में बैठे हैं कि आज है सर प्रशासन बुला ले आ जाए।
देखिए यहीं पे तमाम लोग मौजूद हैं, अभी तक बॉडी नहीं खोजी जा सकी है, ऐसे में आप लोग क्या, आप लोगों का क्या कहना है?
अब देखिए प्रशासन का इसमें बहुत ढीला रवैया है। सुबह नौ बजे से प्रशासन को सूचना मिल गया था, लेकिन चार बजने वाले हैं, लगभग बज ही गए हैं। लेकिन इलाहाबाद से दूरी यहाँ से लगभग चालीस किलोमीटर है, अभी तक एनडीआरएफ या गोताखोर नहीं आ पाए हैं।
अगर जैसे अगर एनडीआरएफ की टीम नहीं आती और इसी तरह से स्थानीय नाविक अगर खोजते रहे, दो तीन घंटे बाद यहाँ पर शाम हो जाएगी, ऐसे में तो आज बॉडी मिलना मुश्किल हो सकता है फिर।
ये बहुत कठिन रेस्क्यू है, ये इनके जो स्थानीय नाविक हैं इनके द्वारा कुछ मिल नहीं पाया क्योंकि मछली मारने वाले लोग हैं। प्रशासन के जो स्थानीय थाना स्तर के नाविक होते हैं वो भी यहाँ पे उपस्थित नहीं हैं, क्योंकि यहाँ प्रशासन का लचर रवैया है, किसी को पकड़ के ला नहीं पाए हैं।
देखिए, क्या परिचय है आपका?
पंकज शुक्ला है।
तो देखिए, यहीं पे तमाम स्थानीय लोग जो पीड़ित पक्ष की ओर से आए, उनका साफ आरोप है कि अभी भी प्रशासन का भी लचर रवैया इस मामले को लेकर है, क्योंकि जब तक एनडीआरएफ की टीम नहीं आएगी शायद इस मामले में जल्द से जल्द बॉडी को जो है इस पानी जल के अंदर से बरामद करना मुश्किल लग रहा है। और भी स्थानीय लोग हैं, क्या किसी ने उस घटना को देखा जब इस बच्चे का या इस बालक का पीछा किया गया था? कोई मौजूद था? कोई मौजूद था यहाँ पर जब किसी ने देखा हो कि हाथ दौड़ाया जा रहा है? तो साथियों, आप देख सकते हैं कि प्रयागराज के ही यमुना पार इलाके के खीरी थाना क्षेत्र की ये इसी महीने में दूसरी बड़ी वारदात है और एक लड़के को दिन दहाड़े 10 बजे किन्हीं घरेलू प्रसंग को लेकर, ये तो चर्चा, ये तो पुलिस के जांच का विषय है कि किस मोटिव को लेकर ये ये घटना घटित हो गई है, क्या कुछ इसमें सच्चाई है, कितने लोग शामिल हैं और किन वजहों से ये लड़का कैसे यहाँ पर आया, कौन-कौन लोग इस घटना में शामिल है, ये सभी तथ्य पुलिस की जांच के विषय में आएगा। लेकिन फिलहाल 5-6 घंटे से लगातार बॉडी को खोजा जा रहा है। इस नदी में, टोंस नदी है और ये पुल के पास ही है और खीरी पुल के पास ही है जो खीरी मार्केट की तरफ जाता है, लेकिन अभी तक कोई सफलता स्थानीय नाविकों को सबको खोजने में नहीं मिली है। K9Prayagraj World से मैं कृष्णा शुक्ला।